Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं बात करने वाला हूँ the Slave's Dream के समरी के बारे में। हालांकि मैंने पहले ही एक वीडियो इसके, अ, इस कविता को मैंने एक्सप्लेन किया है उस वीडियो में, आप उसे भी देख सकते हो। सो, ये समरी है। In the Slave's Dream a negro slave is lying in a farm. असल में यहाँ पे नेग्रो जो है ब्लैक पर्सन को कहा गया है, जो कि अफ्रीकन अमेरिकन था और एक समय था कि वो गुलाम था। तो वो जो है वो खेत में पड़ा हुआ है। And remembers his native land, और अपने जन्मस्थान को याद करता है। He dreams of his past life, वह स्वप्न देख रहा है अपने अतीत के जीवन को वो देखता है। When he was roaming freely on the African continent, जब वह अपने स्थान में जहाँ उसका जन्म हुआ था, तो वहाँ पर वो किस तरह से फ्रीली जो है स्वतंत्र होकर किस तरह से वो रोम करता था, घूमता था, उसे वो याद करता है। ही रिमेम्बर्स his beloved, वह अपने प्रेमिका को याद करता है, एंड अफेक्शनेट फैमिली, और अपने प्यारे परिवार को भी, परिवार जो कि उसका काफ़ी प्यारा था। और ये सब याद करने पर जो है tears fall on to the sand, कि जहाँ पे वो पड़ा हुआ है उसका शरीर, उसकी आंखों से आंसुएं जो है निकलने लगती है। He is probably a warrior, यहाँ पे पॉइंट कहते हैं कि वो शायद वो एक योद्धा है। And leader of a tribal clan, और अपने ही जाति के वो लीडर भी है। एंड is well respected, और उसका काफ़ी सम्मान भी किया जाता है। He rides around on his horse, वह अपने घोड़े पे सवारी, वो सब यहाँ पे जो कुछ भी लिखा गया है वो ड्रीम, वो एक तरह से वो ड्रीम में है, वो स्वप्न देख रहा है कि किस तरह से वो अपने अतीत में अगर वो आज़ाद होता तो किस तरह से वो कर रहा होता। तो यहाँ पे लिखा गया है कि वह घोड़े की सवारी करता है विथ his sword, अपने तलवार लिए हुए, and in and is watching out for any impending doom, और आने वाले किसी भी खतरा को या विनाश को जो है वो ध्यान में रखा हुआ है। He follows the amazing flight of flamingo, यहाँ तक कि जो फ्लेमिंगो बर्ड्स है उसके उड़ान का वो पीछा करता है, उसके साथ वो सवारी कर रहा है। And reaches a human settlement of huts, और जहाँ पे मानव का बस्ती है, जहाँ पे लोग रह रहे हैं, उस बस्ती में जा पहुँचता है। He then wanders all around breathtaking African landscape, और वहाँ पे वो वॉन्डर करता है, वो घूमता है चारों तरफ। Breath taking African landscape, African जो लैंडस्केप है, जो वहाँ पे प्राकृतिक छटा है, जो प्राकृतिक दृश्य है वहाँ का, और वहाँ का जो वन्य जीवन है, पशु पक्षी जो है उसे जो है वो मनमोहक चीज़ों को जो है वो आ, उसके चारों ओर वो घूमता है, उसे देखता है। The poet is talking about the people coming together and raising their voices for freedom. So यहाँ पे पोइट ने जो है बताया है उन लोगों के बारे में जो कि सभी लोग साथ आ रहे हैं और अपना आवाज़ उठा रहे हैं आज़ादी के लिए। During this point in the dream point in the dream और स्वप्न के इस दौरान जो है the slave, वो गुलाम जो है वो स्माइल करता है, वो मुस्कुराता है at the thought of the advent of freedom. इस आज़ादी, वो अपने जीवन में जो आज़ादी का जो आगमन हो रहा है इसे आते देख वो जो है स्माइल करता है and liberty across the landscape. The slave then passes away. और यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो स्लेव जो है स्वप्न देख देखते देखते जो है वो पास अवे हो जाता है, उसका मृत्यु हो जाता है, फाइनली रेस्टिंग इन पीस, और उसके आत्मा को जो है शांति मिल जाता है। Oblivious to the torture of the overseers और the scorching heat. वो ऑब्लिवियस का मतलब होता है बेसुध है, वो बिल्कुल ही जो उसके शरीर पर जो तपने वाली सूरज की रोशनी है उससे बिल्कुल ही बेसुध है। His tragic soul has finally sets free at death. और उसका जो ट्रेजिक सोल है, उसका जो आत्मा है जो कि काफ़ी दुखद रूप से उसके शरीर में फंसा हुआ है, वो अंततः जो है वो आज़ाद हो जाता है, उसका आत्मा मुक्त हो जाता है उसके मृत्यु पर। I hope ये समरी आप लोगों को समझ में आई होगी।